नमस्कार, आज हमें सिद्कुल सिगेड़े कोड़वार में हैं और हम लोग यहां पर एक परमा की नव निर्मित एक्सपोर्ट यूनिट को आज वास्तु से एनरजाईज करने के लिए जिसके लिए हमने चूज किया है ये 4000 साल पुराने विदी को जो समरांगन सूत्रधार मे अधे वर्णिक है मन्जूशा बनाते हैं मन्जूशा का मतला होता है रत्मों की पेठी तो एक एक कॉलम में इस मन्जूशा में 25 खाने हैं एक खाने में अलग अलग तरह के रत्म जो हैं दिशाओं के इसाफसे लगता है जैसे कि यह मैं आपको समय जो डाल रहा हूं यह है दाइमंड का चूरा इस तरह से हर ग्रहय के जो भी रत्न होता है उसको हम लोग यहां पर प्रिपेर करके एक मंजूशा नाम की पेठी का बना कर और इसको हम सेंटर में चार मंजूशा या पांच मंजूशा अगर हमारा ब्रह्मिस्थान किसी तरह से उर्जित हो जाए तो फेक्टरी या वह प्रिमिसस या वह घर एनर्जी से ब्लूम करने लगता है और हमारी कोशिश है कि आज हम इसको ब्लूम कराएं इस तरह से हमने 25 दिशाओं के 25 रत्न, 25 उनके मिनरल्स और 25 खनिज मंजूशा मे सके डाल सुज़ए इसके बात ये पारा है इसको हम लोग मंजूशा के अंदर ही डालता है क्योंकि पारा यो टामेज कर देता है इसको बहर से डालेंगे जो इसको स्थान रहे गया है इसकी हम फिलिन्ड कर देंगे आज बेल्जियम क्रिस्टल से, इसे बेल्जियम क्रिस्टल, वरी पावर्फुल, और इसको हम पुरा का पुरा मंजुशा ते, जितने भी कॉलम से, इसको हम भर देगे, like this, and this will make a great combination of directions, energy, balance, planets, inner premises, and now you can see, we have fill this मंजुशा बेल्जियम क्रिस्टल, ये इसमे स्वर्ण माक्षी बस्म है, क्योंकि स्वर्ण का हमें इसमें एक आक्षेत देना है, एक भावना देनी है, तो हम इसमें इसको चार्ज कर देंगे, स्वर्ण बस्म से, अगर हम गोड का कोई छोटा सा भी पीस डालते हैं, तो व अगर हम इसको चार्ज कर दिया, स्वर्ण बस्म से, इस मंजुशा की खासियत है, कि इसके इंडर जितने भी शुब चिन हमारे शास्त्र में रिवड़नेट है, वो सारे की सारे इसमें बने हुए है, शंग, चक्र, गदा, पद्म, और जितने देवता फीड्स हैं, उनके एक फुली चार्ज हमारा वास्तर हो यंदर तयार है, और इसको हम ऐसे करके बंद करेंगे, अब यह हमारी मंजुशा,